Morning students. Today we will discuss about physical property of non-metal. देखो बच्चों, कल हमने चैप्टर पढ़ा था हमारा materials, metals and non metals. Materials, metals and non metals में कल हमने डिस्कस किया था एलिमेंट्स के बारे में। एलिमेंट्स हमने कितने बताए थे? 118 एलिमेंट्स हैं। नेचुरली कितने बताए थे? 92। ठीक है। उसके बाद हमने कहा था कि मैट, एलिमेंट्स होते हैं उनको हम डिवाइड करते हैं मेटल्स में और नॉन मेटल्स में, और वो किस बेस पर डिवाइड, डिवाइड करते हैं कि उनके अंदर करैक्टरिस्टिक्स होती हैं, उस बेस पर हम क्या करते हैं मेटल्स को और नॉन मेटल्स को डिवाइड करते हैं। इसके बाद हमने जो मेटल्स हैं उसकी फिजिकल जो प्रॉपर्टी है उसके बारे में भी डिस्कस किया था। ओके, आज हम डिस्कस करेंगे जो नॉन मेटल्स होते हैं उनकी जो फिजिकल प्रॉपर्टी है उनके बारे में। ठीक है, फिजिकल प्रॉपर्टी में नॉन मेटल्स की में पहले सबसे पहले आता है फिजिकल स्टेट। फिजिकल स्टेट में आता है कि जो नॉन मेटल्स होते हैं वो सॉलिड फॉर्म में भी, लिक्विड फॉर्म में भी और गैस फॉर्म में भी मिलते हैं रूम टेम्परेचर के ऊपर। ठीक है, जैसे कि नॉर्मल कंडीशन में सल्फर है, फास्फोरस है, वो किस फॉर्म में मिलता है बच्चों? सॉलिड फॉर्म में मिलता है। ठीक है, ब्रोमीन है वो लिक्विड फॉर्म में मिलता है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है और नाइट्रोजन है वो गैस की फॉर्म में मिलते हैं। देखो बच्चों, ये सारी चीज़ें हैं आपके लिए नई हैं, आपके लिए ये चैप्टर भी नया है और कुछ ऐसे पढ़ रहे हो आपका इंटरेस्ट नहीं बन रहा होगा इसमें, ये सब चीज़ें आपको याद कर लेनी है क्योंकि जो ये एलिमेंट्स हैं 118 एलिमेंट्स हैं, ये नाइन्थ में भी टेंथ में भी जब आप आगे पढ़ोगे हमेशा आपको पढ़ याद करने पड़ेंगे। और अब आप सोचो कि हम साइंस नहीं पढ़ेंगे आर्ट लेंगे, तो भी आप किसी भी कंपटीशन टेस्ट में बैठते हो तो जो एक क्वेश्चन है वो एलिमेंट से रिलेटेड आता ही आता है। मेटल से रिलेटेड एलिमेंट्स मीन एलिमेंट्स में ये आ गई, मेटल्स भी हैं, नॉन मेटल्स भी हैं और मेटलॉइड्स भी हैं। ठीक है, तो इसको ध्यान से पढ़ो। और ये चीज़ें जैसे फास्फोरस है, ब्रोमीन है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, ये सब एलिमेंट्स हैं। ठीक है, अब क्वेश्चन ऐसे ही आ जाए कि लिक्विड, एक ऐसे लिक्विड का नाम, name the liquid which exist in liquid state, name a non metal which exist in liquid state, कि नॉन मेटल का नाम बताइए जो किस कैसे एग्जिस्ट करता है लिक्विड स्टेट में, तो क्या आएगा? ब्रोमीन। तो ये तो आपको याद ही करने हैं और आपको इसमें इंटरेस्ट भी बनाना ही पड़ेगा। ठीक है, या और समझ में आएगा, समझ करके याद करोगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा, आप भूलोगे नहीं। क्या एलिमेंट्स को किस में डिवाइड किया? मेटल्स में और नॉन मेटल्स में। और हमने पढ़ा था कि जो मेटल्स हैं वो किसमें, सॉलिड फॉर्म में थे मरकरी को छोड़ करके, लेकिन जो नॉन मेटल्स हैं वो क्या है, सॉलिड फॉर्म में भी होते हैं, लिक्विड में भी और गैस की फॉर्म में भी मिलते हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट आता है कलर। नॉन मेटल होते हैं वो डिफरेंट कलर के होते हैं, जैसे कि सल्फर है वो येलो कलर का होता है, फास्फोरस है वो वाइट और रेड कलर का होता है। और रेड फास्फोरस तो आपने देखा भी है बच्चों, जो मैस्टिक होती है उसके ऊपर रेड रेड नहीं लगा होता आगे, वो क्या है, रेड फास्फोरस ही होता है, फॉस्फोरस ही होता है। क्लोरीन ग्रीनिश येलो कलर में होता है, ब्रो, ब्रोमीन है वो रेडिश ब्राउन कलर में होता है।
और इसके बाद जो गैस है वो क्या होती हैं, कलरलेस होती हैं। अपीयरेंस में क्या होता है कि वो कैसे दिखते हैं, नॉन मेटल्स होते हैं उनमें डल अपीयरेंस होती है। जैसे मेटल में क्या थी, शाइनिंग अपीयरेंस थी, और नॉन मेटल में क्या है, डल अपीयरेंस होती है, वो शाइन है वो नहीं करते हैं। जैसे ग्रेफाइट है और आयोडीन है वो नॉन मेटल है, लेकिन क्या है उनके अंदर चमक होती है। मेलेबिलिटी और डक्टिलिटी, मेलेबिलिटी और डक्टिलिटी मेटल के अंदर थी कि मेटल को हम थिन सीट में भी कन्वर्ट कर सकते थे और डक्टिलिटी मीन थिन वायर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। लेकिन नॉन मेटल को ना तो डक्टिलिटी होती है ना ही मेलेबल है। नॉन मेटल को ना तो हम वायर में ही बना सकते हैं, वायर ही, और ना ही उससे हम क्या कर सकते हैं, सीट बना सकते हैं। ठीक है, नॉन मेटल है वो क्या है, ब्रिटल। ब्रिटल का मतलब होता है बच्चों भंगुर, की आसानी से टूट जाना भूर करके। नॉन मेटल है वो पीसीज में है वो टूट जाती है। कंडक्टिविटी में क्या है कि जो नॉन मेटल हैं वो हीट और इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते हैं। मेटल में तो क्या था कि मेटल हीट और इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं, बट नॉन मेटल है वो हीट और इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते हैं। नॉन मेटल क्या है, पुअर कंडक्टर है। लेकिन ग्रेफाइट, ग्रेफाइट क्या है बच्चों, नॉन मेटल है, लेकिन क्या है, good conductor of heat and electricity. Graphite क्या है, जो नॉन मेटल होता है बच्चों, कार्बन, कार्बन क्या है, एक नॉन मेटल है, और कार्बन के टू एलोट्रोप्स होते हैं। कौन कौन से एलोट्रोप्स होते हैं, डायमंड एंड ग्रेफाइट। कौन से एलोट्रोप्स हैं, डायमंड एंड ग्रेफाइट। और डायमंड एंड ग्रेफाइट दोनों ही एक्सेप्शनल केस हैं। जैसे कि कंडक्टिविटी में हमने बताया कि जो नॉन मेटल होते हैं वो इलेक्ट्रिसिटी और हीट को कंडक्ट नहीं करते हैं, लेकिन ग्रेफाइट क्या है, एक्सेप्शनल केस है, एक्सेप्शनल केस है। ये हीट और इलेक्ट्रिसिटी को क्या कर, ये इलेक्ट्रिसिटी को क्या करता है, कंडक्ट करता है। ठीक है, ऐसे ही हमने क्या कहा कि जो नॉन मेटल है वो क्या है, ब्रिटल है, लेकिन जो डायमंड है वो क्या है, हार्डेस्ट सब्सटेंस है और नॉन मेटल है। ठीक है, उसके बाद डेंसिटी में क्या आता है कि जो नॉन मेटल होते हैं उनकी लो डेंसिटी होती है और वो सॉफ्ट होते हैं, लेकिन जो डायमंड है वो क्या है, एक्सेप्शन है, वो क्या है, हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट आता है बच्चों टेंसिल स्ट्रेंथ। क्या आता है next, tensile strength. Non metal होते हैं उनकी जो टेंसिल स्ट्रेंथ है वो क्या होती है, लो होती है। नॉन मेटल को हम इजीली है वो तोड़ सकते हैं। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट आता है बच्चों मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट। क्या आता है, melting and boiling point. Non metal होते हैं, ग्रेफाइट है उसका लो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट है। Non metal except graphite, sorry, non metal have except graphite have low melting and boiling point. कहता है कि जो नॉन मेटल है उनका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो लो होता है, किसको छोड़ करके, ग्रेफाइट को छोड़ करके, क्योंकि ग्रेफाइट में क्या है, हमने अभी ऊपर ही पढ़ा था कि good conductor of heat and electricity है, good conductor of heat electricity है। इसका जो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट है वो क्या है, लो नहीं है। नॉन मेटल और सभी जो भी नॉन मेटल हैं उनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट है वो क्या है, लो है। ठीक है, सोनोरिटी में क्या है कि जो नॉन मेटल हैं वो साउंड प्रोड्यूस नहीं करते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट के साथ टकराने पर। और उससे क्या है, उसमें मेटल में हमने क्या पढ़ा था कि जो मेटल हैं वो क्या है, सोनोरस है। सोनोरस है मीन्स साउंड प्रोड्यूस करते हैं। ठीक है, अब ये मेटल नॉन मेटल तो हम कर रहे हैं, लेकिन बच्चों अगर आपसे कोई ऐसे ही पूछ ले कि क्या बताइए, name the three five non metal, पाँच नॉन मेटल्स के नाम बताइए, आप वहीं पर ही अटक जाएँगे कि मेटल कौन सी है, नॉन मेटल कौन सी है। तो देखो हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, कार्बन है, सल्फर है, फॉस्फोरस है, क्लोरीन है, ब्रोमीन है, आयोडीन है, ये सभी क्या है बच्चों, नॉन मेटल ही है। ठीक है, और मेटल पूछा जाए तो आयरन है, कॉपर है, गोल्ड है, सिल्वर, एल्यूमिनियम, जिंक, ये सभी क्या हैं, मेटल हैं। और मेटलॉइड पूछ लिया जाए तो मेटलॉइड में क्या होता है बच्चों, मेटल और नॉन मेटल के बीच में होता है कि जो कुछ एलिमेंट्स ऐसे भी हैं कि जो मेटल और नॉन मेटल दोनों की करैक्टरिस्टिक शो करते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, मेटलॉइड। क्या बोलते हैं, मेटलॉइड। और मेटलॉइड क्या होता है, M E T A double L O I D S. Means metalloids क्या है कि जो मेटल और नॉन मेटल दोनों की करैक्टरिस्टिक्स शो करेंगे उनको हम क्या बोलेंगे, मेटलॉइड बोलेंगे। और मेटलॉइड के एग्जाम्पल क्या है, बोरोन है, सिलिकॉन है, आर्सेनिक है, जर्मेनियम है, ये सभी क्या है बच्चों, मेटलॉइड हैं। ठीक है, अब जो ये आप टेबल देख पा रहे हो, इस टेबल में जो हमने फिजिकल प्रॉपर्टी पढ़ी है मेटल और नॉन मेटल की, वही दी गई है। क्वेश्चन बन जाता है कि write the difference between physical property of metal and non metal, कि मेटल और नॉन मेटल की जो फिजिकल प्रॉपर्टी है उनमें आप डिफरेंस लिखिए। तो आप लिख पाओगे अगर आपको याद हो जाएगा तो। जो आपने पढ़ा है अगर वो आपको समझ में आ गया है और याद कर लिया तो ये डिफरेंस आप ईजिली लिख पाओगे, क्योंकि आप पहले पढ़ चुके हो इसको। एक बार फिर भी हम रिवाइज कर देते हैं कि metal except mercury solid at room temperature, सभी मेटल हैं वो सॉलिड होते हैं, किसको छोड़ करके, मरकरी को छोड़ करके। नॉन मेटल हैं वो सॉलिड हैं, लिक्विड हैं और गैस में हैं। मोस्टली जो मेटल्स होते हैं सिल्वर ग्रे कलर के होते हैं, गोल्ड होता है वो गोल्डन कलर का, गोल्डन येलो कलर का होता है, कॉपर रेडिश ब्राउन कलर का होता है। जबकि नॉन मेटल हैं वो डिफरेंट कलर के होते हैं। सभी मेटल होते हैं वो हार्ड हैं, किसको छोड़ करके, सोडियम और पोटासियम को छोड़ करके। जो सॉलिड नॉन मेटल हैं वो क्या होते हैं, सॉफ्ट होते हैं। ऑल मेटल क्या है, मेलेबल हैं। नॉन मेटल क्या है, ब्रिटल, भंगुर होते हैं। ठीक है, ब्रेक हो जाते हैं पीसीज में। जबकि मेटल से थिन शीट हम बना सकते हैं। मेटल है वो डक्टाइल है, नॉन मेटल है वो डक्टाइल नहीं है।
मेटल है वो गुड कंडक्टर ऑफ हीट है, जबकि नॉन मेटल क्या है, गुड कंडक्टर ऑफ हीट नहीं है। किसको छोड़ करके, ग्रेफाइट को छोड़ करके। मेटल है गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, जबकि नॉन मेटल है वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी नहीं है। किसको छोड़ करके, ग्रेफाइट को छोड़ करके। तो ये क्या था बच्चों, जो फिजिकल प्रॉपर्टी है उनमें जो डिफरेंस है वो ये दिया गया है। आसान है, हो गया होगा सभी को याद। इसके बाद नेक्स्ट क्या है, वो तो फिजिकल प्रॉपर्टी में डिफरेंस था, अब आता है केमिकल प्रॉपर्टी। केमिकल प्रॉपर्टी में हम सबसे पहले मेटल की जो केमिकल प्रॉपर्टी है उनके बारे में हम क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं। कहता है कि all metal give similar chemical reaction, जितने भी मेटल हैं सभी क्या हैं, chemical same chemical reaction show करते हैं। लेकिन जो रिएक्टिविटी है मेटल्स की वो किसके ऊपर डिपेंड करती है, नेचर एंड रिएक्शन कंडीशन की नेचर के ऊपर डिपेंड करती है और एक रिएक्शन कंडीशन के ऊपर डिपेंड करती है। अब कुछ टिपिकल केमिकल रिएक्शन दी गई हैं जिसको यहाँ नीचे डिस्क्राइब किया गया है, वो आप देखिए। Reaction with oxygen, reaction with oxygen है मीन्स जो मेटल्स की जो रिएक्शन है वो ऑक्सीजन के साथ दिखाई गई है। सबसे पहले हमने मेटल क्या लिया गया है बच्चों, सोडियम लिया है, एन ए, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो ये सोडियम क्या है, मेटल है। सोडियम जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है तो रूम टेम्परेचर पर ही रिएक्ट हो जाता है और क्या बनाता है, sodium oxide N A two O. तो इस तरह क्या है, मेटल है वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते हैं, ठीक है। और सोडियम जो है बच्चों वो तो क्या होता है, रूम टेम्परेचर के ऊपर ही रिएक्ट कर जाता है। मतलब रूम टेम्परेचर लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है कि अगर उसको हम रूम के अंदर ही ऐसे निकालते हैं तो ही वो क्या कर देता है, उसके अंदर आग लग जाती है। इसी वजह से सोडियम को कहाँ पर रखा जाता है, कहाँ रखते हैं हम, कैरोसिन में रखते हैं, ठीक है। मैग्नीशियम भी क्या है, मेटल है। मैग्नीशियम क्या है, मेटल है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा, लेकिन क्या है, कहता है कि हीट, हीट मीन्स उसको थोड़ा सा हीट देना पड़ेगा, तब क्या करेगा, मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा और मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाएगा। जिंक क्या है, जिंक भी मेटल है और वो भी ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है, लेकिन कहता है कि स्ट्रॉन्ग हीटिंग, उसको हमें ज़्यादा हीट करना पड़ेगा तभी क्या करता है, वो बर्न करना शुरू करता है। और नीचे जो दिया गया है वो होता है बच्चों, जब जलना शुरू कर देता है उसके बाद कहता है कि डैजलिंग वाइट लाइट के साथ बर्न करता है मैग्नीशियम, ठीक है। अब ये कई बार जब हम किसी टेस्ट में बैठते हैं तो ये भी आ जाता है कि नेम, एक मेटल का नाम बताइए जो डैजलिंग वाइट लाइट के साथ बर्न करती है, तो उसका क्या नाम आएगा बच्चों, मैग्नीशियम। कई बार ऐसे भी आ जाता है कि एक मेटल का नाम बताइए जो क्या होती है, एक वाइट एस, जो राख जलने के बाद आफ्टर बर्निंग के बाद क्या होता है, वाइट एस बनती है, तो वो भी मैग्नीशियम ही आएगा, ठीक है। आयरन है उसको भी हम जब स्ट्रॉन्ग हीटिंग करते हैं तब भी क्या कहता है, नो बर्निंग की बर्निंग है वो होती ही नहीं है, लोहा नहीं जलता है ना।
उसके बाद कॉपर है, कॉपर क्या करता है, स्ट्रॉन्ग हीटिंग प्रोड्यूस करने पर भी क्या कह रहा है कि नो बर्निंग। मीन्स कहने का मतलब ये है कि जो ये यहाँ पर रिएक्शन दी गई हैं, इसमें ये बताया गया है कि बच्चों सोडियम मेटल है तो वो मोर रिएक्टिव है, वो तो रूम टेम्परेचर पर ही जलना शुरू कर देता है, और जो बाकी के जो मेटल हैं उनको क्या है कि हीट दी जाती है तब बर्न करना शुरू करते हैं, और कुछ मेटल तो ऐसे हैं कि जो बर्न करते ही नहीं है, नो बर्निंग। ठीक है, इसी बेस पर क्या है ये रिएक्टिविटी सीरीज दी गई है नीचे। रिएक्टिविटी सीरीज में क्या है, सोडियम है, मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम के बाद क्या आता है बच्चों, जिंक, जिंक के बाद से क्या है आयरन, और आयरन के से यहाँ पर क्या आ जाएगा कॉपर, यहाँ पर क्या आएगा कॉपर, यहाँ पर क्या आ जाएगा सी you copper. ठीक है, आयरन और आयरन मोर रिएक्टिव है किससे, कॉपर से। मीन्स सोडियम मोर रिएक्टिव है मैग्नीशियम से, मैग्नीशियम मोर रिएक्टिव है जिंक से, जिंक मोर रिएक्टिव है आयरन, ठीक है, आयरन से, और आयरन मोर रिएक्टिव है कॉपर से। ठीक है, उसके बाद next reaction with water, second number पर क्या आता है बच्चों, रिएक्शन विद वाटर, कि जो मेटल्स होती हैं वो वाटर के साथ भी रिएक्ट करती हैं। ठीक है, लेकिन कंडीशन डिफरेंट है। जैसे सोडियम है वो वाटर के साथ रिएक्ट करेगा, कोल्ड वाटर के साथ ही क्या है रिएक्ट कर जाता है और क्या बनाता है सोडियम हाइड्रोक्साइड। और कौन सी गैस निकलती है बच्चों, हाइड्रोजन गैस निकलती है। ठीक है, ऐसे ही मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम भी वाटर के साथ रिएक्ट करता है और क्या बनाता है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, और क्या निकलती है हाइड्रोजन गैस निकलती है। ये मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है, और इतना तो आप समझ ही रहे होगे बच्चों की ये एन ए ओ एच है, ये क्या है इसका केमिकल फॉर्मूला। ठीक है, और इसके साथ ये भी समझ रहे होगे कि यहाँ पर ये दो लगाया गया है, टू लगा दिया है, यहाँ पर भी टू लगाया है और यहाँ पर भी टू लगाया है। ऐसे हम लगाते हैं, वो किस वजह से लगाते हैं पता है ना आपको। जब आप स्कूल में आते थे तब भी आपको बताया था कि ये इतनी जो रिएक्शन होती है ये क्या होता है रिएक्टेंट, और ये रिएक्शन होती है ये क्या होता है प्रोडक्ट। आप जो ये रिएक्टेंट और प्रोडक्ट है इसमें जितने सोडियम और वाटर के जितने मॉलिक्यूल्स हैं, इतने सोडियम के जितने मॉलिक्यूल्स हैं, हाइड्रोजन के और ऑक्सीजन के इतने ही यहाँ प्रोडक्ट में भी होने चाहिए। जैसे कि यहाँ पर सोडियम है, सोडियम के टू मॉलिक्यूल्स है तो यहाँ पर भी सोडियम के टू है। उसके बाद जो हाइड्रोजन है उसके चार हैं बच्चों, दो ये और दो ये, और यहाँ पर कितने हो गए, दो हो गए हाइड्रोजन के, इसलिए हमने यहाँ पर टू लगाया तो दो क्या हो गए, टू किसके हो गए ये हाइड्रोजन के। ऑक्सीजन के टू है तो यहाँ पर ऑक्सीजन के क्या है टू। मीन्स कहने का मतलब ये है कि जो ये हमारा रिएक्टेंट है, रिएक्टेंट में जितने एटम हैं उतने ही किसमें होने चाहिए प्रोडक्ट में। ये हमारा रिएक्टेंट होता है, एरो से इधर और एरो से इधर क्या होता है प्रोडक्ट। रिएक्टेंट में जितने एटम प्रेजेंट हैं प्रोडक्ट में भी उतने ही होने चाहिए। ओके, तो इस वजह से किसी में हम दो लगा टू लगाते हैं, किसी में थ्री लगाते हैं। और ये बैलेंस करना बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं इक्वेशन को बैलेंस करना। और ये कब पढ़ोगे आप, टेंथ में जा कर के आएगा बच्चों, टेंथ में जाओगे तब आएगा बैलेंस द इक्वेशन. ओके, अब हम कर क्या रहे थे, हम तो यहाँ पर पढ़ रहे थे रिएक्शन विद वाटर, कि जो मेटल हैं वो वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं। तो हमने देखा कि जो सोडियम मेटल, मेटल है वो तो कोल्ड वाटर में ही रिएक्ट कर देता है, लेकिन मैग्नीशियम में क्या है कि बॉयल करना पड़ता है उसके बाद रिएक्ट करता है। आयरन में क्या है, स्टीम भाप भी रिएक्ट करती है, फेरी क्या बनाती है, फेरोसोफेरिक ऑक्साइड बना देती है, हाइड्रोजन गैस निकल रही है। ऐसे ही कॉपर भी वाटर के साथ रिएक्ट करेगा तो कहता है कि no reaction even at temperature, high temperature की हाई टेम्परेचर पर भी क्या है, कोई रिएक्शन है वो नहीं होती है। ठीक है, रिएक्टिविटी सीरीज में क्या होगा, सोडियम मोर रिएक्टिव है मैग्नीशियम से, मैग्नीशियम मोर रिएक्टिव है आयरन से, आयरन मोर रिएक्टिव है कॉपर से। ओके, देखो यहाँ से जो ये रिएक्टिविटी सीरीज है ऐसे क्या होती जा रही है, डिक्रीज होती जा रही है कि मोर रिएक्टिव लेस, उससे लेस, उससे लेस और उससे लेस। नेक्स्ट है रिएक्शन विद एसिड, कि जो मेटल होते हैं वो किसके साथ रिएक्ट करते हैं बच्चों, एसिड के साथ भी रिएक्ट करते हैं। फिर से जैसे कि सोडियम मेटल है वो एसिड हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट कर रहा है तो क्या बना रहा है, सोडियम क्लोराइड और साथ साथ क्या है, हाइड्रोजन गैस निकल रही है। विग्रेसली मीन्स शीघ्रता, बहुत तेज़ी से रिएक्ट करता है। मैग्नीशियम है वो एसिड के साथ, हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ, तो मैग्नीशियम क्लोराइड और हाइड्रोजन गैस निकलती है। ठीक है, रैपिडली रिएक्शन होती है। जिंक है वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट करता है, रूम टेम्परेचर पर क्या बनाता है, जिंक क्लोराइड और साथ साथ क्या है, हाइड्रोजन गैस रिलीज होती है। मॉडरेट का मतलब होता है बच्चों नॉर्मल, ना तो ज़्यादा हाई और ना ही ज़्यादा कम। आयरन है वो भी एसिड के साथ रिएक्ट करता है हीटिंग करने पर और क्या बनाता है, आयरन क्लोराइड और क्या निकलती है, हाइड्रोजन गैस। कॉपर है वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट नहीं करता है, हीटिंग करने पर भी कोई रिएक्शन नहीं होती है। रिएक्टिविटी सीरीज में वही है कि जो मेटल है वो एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं तो सोडियम मोर रिएक्टिव है than magnesium, magnesium more reactive than zinc, zinc more reactive than iron, iron more reactive than copper. तो इस तरह क्या है बच्चों, ये रिएक्टिविटी सीरीज है। ठीक है, ऐसे ही जैसे कि हमने ये किया, ऐसे ही है रिएक्शन विद बेस या अल्कलाई, कि जो मेटल होते हैं ठीक है वो किसके साथ, बेस या अल्कलाई के साथ रिएक्शन करते हैं। सर्टेन मेटल जैसे जिंक है, एल्यूमिनियम है, वो क्या होता है, स्ट्रॉन्ग बेस के साथ तो रिएक्ट करता है, और वो भी कब, जब उसको हम स्ट्रॉन्ग हीट करते हैं। और क्या किसकी फॉर्मेशन कर देता है, साल्ट की, और क्या रिलीज होती है बच्चों, क्या इवोल्व होने का मतलब है बाहर निकलना, क्या निकलती है, हाइड्रोजन गैस निकलती है। जैसे कि जिंक मेटल है, ठीक है, जिंक मेटल किसके साथ रिएक्ट करता है, sodium hydroxide, N A O H. Sodium hydroxide हमारा क्या है, बेस है, और अल्कलाई कब बन जाता है, जब उसको हम वाटर में डिजोल्व कर देते हैं। ठीक है, तो जो जिंक मेटल है वो सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट किया बेस के साथ, तो क्या बना दिया बच्चों, सोडियम जिंकेट बना, सॉल्यूशन बना दिया है और साथ साथ क्या निकल रही है, हाइड्रोजन गैस है वो निकल रही है। ठीक है, तो ये क्या थी बच्चों, केमिकल प्रॉपर्टी थी किसकी, मेटल की। जो मेटल है वो ऑक्सीजन के साथ भी रिएक्ट करता है, वाटर के साथ भी, एसिड के साथ भी और एल्कलाई के साथ भी। लेकिन सभी की जो रिएक्टिविटी है वो क्या है, डिक्रीज, किस कोई मोर रिएक्टिव है, कोई लेस रिएक्टिव है। ठीक है, तो ये बच्चों इसमें कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है कि कभी सोचो कि रिएक्शन है पता नहीं क्या है। आप देख कर अगर इसको पढ़ोगे तो आसान है। क्या है, मेटल की रिएक्शन दिखा रखी है ऑक्सीजन के साथ, वाटर के साथ। ओके, तो अपनी बुक में से इसको पढ़ना और इसके साथ साथ जो फिजिकल प्रॉपर्टी हैं उनको भी आप पढ़ेंगे और फिजिकल प्रॉपर्टी में जो डिफरेंस है मेटल और नॉन मेटल का वो भी आप याद करेंगे और उसको आप अपनी फेयर नोटबुक में भी लिखेंगे। ओके, धन्यवाद बच्चों।